हेलो एव्रीवन यह वीडियो एक हेल्प काइड मैनुवल है जिसमें मैं आपको द्यालभाग एजुकेशनल इंस्टिटूट द्वारा संचालित डिप्लोमा इन इंजिनिरिंग गुरूप ए का फॉर्म किस परकार से फिल करना है यह बताने जा रहा हूँ जिससे आपको किसी भी परकार की परेशानी ना हो तो एपलाई करने के लिए आपको अपना ब्रावजर ओपन करना है और टाइप करना है www.di.ac.in और सर्च करना है तो यहां पर सबसे पहले नंबर पर जो साइट है इस पर मैं किलिक कर रहा हूं तो यह मेरे पास द्यालबाग एजुकेशनल इंस्टिट्यूट के साइट ओपन हो चुकी है आपको थोड़ा नीचे आना है और सर्च करना है एड्मिशन नोटिफिकेशन पर तो यह देखे और यहां पर नीचे में अधिन नोटिफिकेशन सेशन 2020-21 क्लिक हेर टू अपलाई ओन लाइन आपको यहां पर क्लिक करना है क्लिक हेर टू अपलाई ओन लाइन पर तो आपके पास उंलाइन एड्मिशन सिस्टम का विंडो उपन ओ चुका है तो यहाँ पर login करने के लिए यहाँ पर application number और password चाहिए इससे पहले हमें register करना होगा तो यहाँ पर नीचे में click here to register पर click करना है आपको तो मैंने यहाँ पर click किया तो register to apply के लिए window open हो चुकी है तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है अपना नाम, email id, date of birth, आधार number, contact number यह आपको correctly fill करना है ठीक है आप अपना नाम और email id और date of birth एकदम सही भरें क्योंकि आगे आपको फिर problem होगी तो आप अपना यह सब चीजों को जो personal detail होते हैं उनको correctly fill करना according to your documents ओके तो मैंने यहाँ पर सब कुछ fill कर लिया applicant name, email id, date of birth, category, आधार number, country, contact number और यहाँ पर security questions जो आपको बाद में कभी password आपका आप भूल गये हैं तो यह समय reset करने के काम में आता है ठीक है और इसके बाद यहाँ पर आपको उपर में code लिखा हुआ है उसको यहाँ पर type करना है इसके बाद आपको click करना यहाँ पर create account पर है तो मैं यहाँ पर click करता हूँ आपके पास यह नंबर आ चुका है application number और पासवर्ड यहाँ पर आपको screenshot ले लेना है जिससे आपके पास यह application number और पासवर्ड आपके पास रहेगा यह आपके contact number और उसके आ सकता है लेकिन वो कभी कभी डिले हो जाता है तो आप अच्छा होगा कि आप इसका screenshot ले ले ठीक है और इसके बाद आपको click करना है click here पर ठीक है यह मैंने click किया अब मेरे को यहाँ पर application number और password अपना यहाँ पर टाइप करना है तो यहाँ पर आपको अपना application number और password टाइप करना है जो मैंने type कर लिया है और इसके बाद आपको login करना है ओके तो मैं यह login पर click कर रहा हूं तो यहाँ पर आपको total five step में अपना form fill करना है step one में आपका personal information है step two में program selection है step three में academy detail और step four में आपको अपना document upload करना है और step five में आपको payment करना है ठीक है यह आपके पास five steps है जिससे आप अपना form fill कर सकते हैं तो सबसे पहले यदि हम step one की बात करें जिसमें हमें personal information fill करना है इसमें important चीज़ यह है कि आप लोग जो भी यहाँ पर data fill कर रहे है वह correctly fill करें according to your documents otherwise बाद में problem होती है कुछ student गलत fill कर देते हैं तो यह आप ध्यान रखें कि जो भी यहाँ पर fill कर रहे है वह correctly fill होना चाहिए तो मैंने यहाँ पर जितनी वी entities है उसको मैंने fill कर लिया है तो आप अपने according document के according इसको fill करेंगे यहाँ पर जो भी address है permanent address यदि correspondence address same है तो आप यहाँ पर same कर सकते हो जैसे मैंने यहाँ पर same कर दिया है ठीक है इसके बाद यह मैंने complete कर लिया है पहला step और मैं स्को save and continue करता हूँ do you want to save the details ओके step one के बाद हम लोग आ चुके है step two में जहाँ पर हमें अपने program को select करना है यहाँ पर हमारे पास तीन option है पहले नंबर पर है PG degree and PG diploma courses दूसरे नंबर पर है diploma in elementary education form तीसरे ंबर पर ॢूजी degree courses and diploma courses काईसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था कि यहाँ पर commitment in engineering group यपि बाद कर रहा हूँ तो कि यहाँ पर हमें तीसरे नंबर के पाइंट को select करना है तो मैं यहाँ पर मैं तीसरे नंबर के पाइंट को select कर रहा हूं यूजी degrees41 degree courses and diploma को तो यहां पर मैंने क्लिक किया और नेक्ट करता हूं तो यहां पर हमें सिलेट करना है डिप्लोमा ग्रुप यहां पर आप मैक्सिमम फाइब प्रोग्राम्स को सिलेट कर सकते हो यहां पर मैं ओनली डिप्लोमा ग्रुप ए को सिलेट कर रहा हूं ठीक है और उसके बाद next यहाँ पर fees का amount भी given है और fees का amount है 270 diploma group एक लिए next करने के बाद यहाँ पर examination center की बात करेंगे तो actually मैं अभी exam online हो रहा है जैसे यहाँ पर मैं click कर रहा हूँ तो online only so हो रहा है लेकिन यह सिर्फ pandemic की वज़े से हो रहा है यदि यह COVID-19 नहीं होता तो यहाँ पर आपके पास exam centers होते जैसा कि मैं example की तौर पर बताता हूँ जमसितपूर center है यदि आप जमसितपूर center को select करते हो तो आपका exam जो center होगा वो जमसितपूर होगा मतलब जो आपका return test होने वाला है वो जमसितपूर में ही होगा आप जिस center को भी select करोगे वही center आपका examination center हो जाएगा इसके बाद मैं इसे next करता हूँ submit करता हूँ चीज को submit करने के बाद हम आ चुके है step 3 में और step 3 है हमारे पास academic details ठीक है तो हमें यहाँ पर academic details फिल करना है यहाँ पर high school, intermediate class 9 और class 11 जो आपके details हैं यहाँ पर आपको अपने document के according फिल कर देना है ठीक है जैसा कि मैंने यहाँ पर academic details फिल कर लिया तो आपको यहाँ पर धियान रखना है कि यह जितने भी details है correctly फिल करें क्योंकि इसके बाद यह दोबारा edit नहीं होगा submit होने के बाद तो यह आपको धियान रखना है तो आगे preferred branches for diploma group A तो यहाँ पर आपको branch select करना है आप maximum 3 branch को select कर सकते हो फर्स्ट पर जो भी होगा आप जैसे priority जो है फर्स्ट जो आपकी priority होगी वो priority आप यहाँ पर फर्स्ट पर डाल सकते हो जैसे मैंने फर्स्ट पर अपना electronics डाल दिया है दूसरे में मैंने automobile और तीसरे में मैंने फिल किया इलेक्रिक है आपका जो सबसे ज़्यादा इंट्रेस्ट हो उसमें आप उसके according up branches select कर सकते हो ठीक है यहाँ इसके बाद study mode details में आते हैं यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो select education mode है यहाँ पर आपको regular select करना है distance नहीं select करना है ठीक है आपको regular ही select करना है ठीक है इसके बाद study center की बाद करना है तो यहाँ पर आपको द्यालबाग educational institute पर select करना है ठीक है इसके बाद यहाँ पर father annual income mother annual income और जितने भी यहाँ पर details है इसको fill कर लेना आपको ठीक है तो यहाँ पर मैंने fill कर लिया आपको यदि hostel required है तो आप यहाँ पर yes कर सकते हो तो मैंने yes कर दिया मुझे required है और यहाँ पर आपको no करना है ever expert आप कहीं किसी भी तरीके से college से निकाले गए तो नहीं हो वो आपको no लिखना है यहाँ ठीक है इसके बाद हम save करते हैं इसको do you want to save the details okay step 3 के बाद आपके पास step 4 आता है जिसमें आपको document upload करना है जिसमें आपको अपनी photo और signature को upload करना है ठीक है और यहाँ पर जो photo का size है वो maximum 500 kb होना चाहिए और जो signature का size है वो 100 kb तब होना चाहिए यहाँ पहले आप edit कर लें इसके बाद यहाँ पर upload करें ठीक है इसके बाद यहाँ पर नीचे में आपको click करना है ओके यहाँ आपको upload कर देना है ठीक है तो मैं यहाँ पर upload करता हूं अब दूसरा चीज क्या है कि आप यहाँ पर अपने application को डाउनलोड कर लें यहाँ पर option है यह मैंने डाउनलोड कर लिया ठीक है तो यह आप detail देख सकते हो इसके बाद payment करना क्योंकि यह दि मान लीजिए यह आपने कोई mistake किया तो यहाँ से आप एक बार चेक कर सकते हो ठीक है अब यहाँ पर payment के लिए आपको क्लिक करना है प्लीज क्लिक टू में यहां पर क्लिक अब करने के बाद आपके पास एक लिंक आएगा यह सामने में इस लिंक को क्लिक करना है इसके बाद लास्ट में इस पर क्लिक करना है टार्म सेंड कंडिशन पर और प्रोसीड करना है इसके बाद यहां पर आपको फर्स्ट उत्तर परदिश लिखना है इस्टेट आफ कॉर्परेट या इंस्टिटुशन और नीचे में इसके बाद गो यहां पर आपको द्यालबाग एज्टिटुशन इस्टिटुशन पर इसलेट करना है इसके बाद आपको समिट कर रहा है और मैं यहां समिट कर रहा हूं इसके बाद सिलेट कर्टेगरी में अच एड्मिसन फीस पर सिलेट करना है इसके बाद यहां पर आपको अपना अप्लिकेशन नंबर और पासवर्ड जो पासवर्ड लास्ट में आया था वही पासवर्ड यहां पर एंटर करना है ओके तो यहां पर मैंने अप्लिकेशन नंबर और पासवर्ड एंटर कर लिया इसके बाद आपको समिट करना है कि समिट करने के बाद आपको यहां पर एमाउंट लिखना है 270 अमाउंट था टीक है कॉंन्ट नंबर डेट रब इस ट्टुड केंन और यहां पर आपको साथ है स्टूरेंट नेम Sh आपको समिट करना है कि अपके पास एक बार और यह सारी शीचियर डिटेल्स आएंगी जो आपको एक बार चेक कर लेना यह जिए गलत है तो फिर से अडिट कर लेना है तो कंफर्म करने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा ठीक है और आप किसी भी तरीके से पैमेंट कर सकते हैं आप नेट बैंकिंग चाहे तो नेट बैंकिंग का यूज़ कर सकते हैं करें और डेट का अबयूस ओपन सकते हैं और आपके का जँड कर सकते हैं नेट ऐस तो यह आपका पैमेंट का मेथड और यह पूरा process मैंने explain कर दिया है इस वीडियो में इसके बाद भी यदि आपको किसी भी परकार की problem होती है तो यहां मैंने description box में एक contact number दिया है आप उस contact number पे बात कर सकते हैं और आप comment box में भी comment कर सकते हैं यदि किसी भी परकार का आपको doubt है तो मैं वहाँ पे आपको reply ठीक कर ओके, थैंक यू फर वाच्टिन